आज मैं आप सभी को WhatsApp की तीन, तीन नहीं चार ऐसी एकदम फ्रेश और ताज़ा न्यू सीक्रेट ट्रिक बताऊंगा जिनका इस्तेमाल करके आप सभी ऑसम फील करोगे। और आज तक आप सभी को ये जो तीनों ट्रिक बताने वाला हूं वो आप सभी को WhatsApp के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। तो इस बात पे इस वीडियो को एक लाइक करना तो बनता ही बनता है और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को ऑन कर दीजिएगा, तभी तो आगे और भी ऐसे नई और ऑसम वीडियोज आप सभी को मिलती रहेगी। सो नमस्कार दोस्तों, मैं राजाराम प्रसाद और आप देख रहे हैं sikhe All in Hindi. और इस वीडियो के अंदर एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप विक्टिम का यानी कि सामने वाले का सिर्फ नंबर डाल के उसके बारे में बहुत सारी जानकारियां निकाल सकते हैं और वो भी उसके फ़ोन को बिना टच किए घर बैठे ही सब कुछ आप देख सकते हैं। तो वो क्या चीज़ है उसके लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा। दोस्तों जिन जिन एप्लीकेशन का मैं इस वीडियो में इस्तेमाल करने वाला हूं उन सभी का लिंक आप सभी को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से जाकर उन सभी एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो जो पहला ट्रिक है उस ट्रिक को इस्तेमाल करने के लिए आपको एप्लीकेशन को ओपन नहीं करना है, सिर्फ आपको उस एप्लीकेशन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है और लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे आप सभी को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्विक रिप्लाई। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप सभी को इन बिल्ड कुछ रिप्लाई देखने को मिलेगा और आप यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके आप खुद से भी बहुत सारे इन बिल्ड रिप्लाई बना सकते हैं। जैसे कि आप सभी को किसी को गुड मॉर्निंग विश करना हो, good evening, good night wish करना हो तो आप यहाँ पे कुछ शेरो शायरी लिखकर आप शॉर्टकट बना सकते हैं। और जैसे ही आप सभी का शॉर्टकट बन जाए तो यहाँ पे आप WhatsApp या WhatsApp बिजनेस जो भी इस्तेमाल करते हैं उस आइकन पे क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद आप उस कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट कर लीजिए जिसे आप इसे भेजना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप इसे इस तरीके से भेज सकते हैं। तो ये आप सभी के लिए काफ़ी यूजफुल शॉर्टकट है। और अगर आप इतना मेहनत नहीं करना चाहते हैं, कुछ और शॉर्टकट यूज करना चाहते हैं, तो जैसे कि यहाँ पे अगर आप अपने WhatsApp के अंदर ऐड लिखोगे तो आपका जितना भी एड्रेस होगा वो यहाँ पे आ जाएगा, लाइक कुछ इस तरीके से।
तो देख सकते हैं मैंने सिर्फ एड्रेस लिखा और यहाँ पे मेरा पूरा एड्रेस आ चुका है। तो इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा और उसका लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। तो उस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको प्लस का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप पेज पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे शॉर्टकट का नाम दे दीजिए। यहाँ पे जैसे कि मैं एक मेरा वेबसाइट है तो यहाँ पे मैं वेबसाइट का शॉर्टकट दे दिया और यहाँ पे पेज में आप वेबसाइट का एड्रेस दे दीजिए, जैसे कि tech F D Z dot com और उसके बाद यहाँ पे आप बैक कर दीजिए। और अब अगर आप अपने WhatsApp के अंदर लिखेंगे सिर्फ वेबसाइट तो यहाँ पे आपका वेबसाइट आ जाएगा और इस पर क्लिक कीजिए और इसे भेज दीजिए। तो इस तरीके से भी शॉर्टकट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं और आप अपने टाइम को बचा सकते हैं। दोस्तों अगला जो सीक्रेट ट्रिक है उस ट्रिक का इस्तेमाल करके आप नंबर से उस बंदे का प्रोफाइल खोज सकते हो कि इस नंबर से वो बंदा WhatsApp अकाउंट बनाया है कि नहीं बनाया है। तो उसके लिए जो मैंने आपको फर्स्ट एप्लीकेशन बताया था उस एप्लीकेशन के ऊपर लॉन्ग प्रेस कीजिए। यहाँ पे आप सभी को सर्च प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे आप क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप उसका नंबर ऐड कर दीजिए। जैसे कि यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया। यहाँ पे नंबर को ऐड करने के बाद सर्च प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है और देख सकते हैं कि यहाँ पे मुझे उसका प्रोफाइल मिल चुका है। तो कुछ इस तरीके से इस्तेमाल करके आप नंबर से उस बंदे का प्रोफाइल यानी कि WhatsApp प्रोफाइल खोज सकते हैं। दोस्तों इस ट्रिक का इस्तेमाल करके आप सभी घर बैठे उस बंदे का फ़ोन बिना टच किए उसके बारे में बहुत सारी जानकारियाँ निकाल सकते हो, जैसे कि वो कब WhatsApp पे ऑनलाइन आया, कब ऑफलाइन गया, कितने देर तक रुका और अभी वो ऑनलाइन है या ऑफलाइन है, सब कुछ आप चेक कर सकते हो, वो भी सिर्फ नंबर ऐड करके और अपने WhatsApp को ओपन तक भी नहीं करना है और आप ये सब कुछ देख सकते हो। तो कैसे, तो आपको इस ऐप का Download Link नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो आप उसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। अब आप उसे ओपन कीजिए और ओपन करने के बाद यहाँ पे आप सभी को उसका नंबर ऐड करना है। तो यहाँ पे आप उसका नंबर याद कर लीजिएगा, ऐड नंबर के ऊपर आप क्लिक कीजिए। और दोस्तों इस तरीके की एप्लीकेशन मैं आप सभी को पहले भी बता चुका हूँ, लेकिन इस तरीके के एप्लीकेशन में आपको वैलिडिटी यानी कि ट्रायल पीरियड बहुत कम मिलता है, इसलिए मैं एक नया एप्लीकेशन लेकर आया हूं। और यहां पे ऐड नंबर के ऊपर क्लिक कीजिए और उसका नंबर यहां पे आप ऐड कर दीजिए। सबसे पहले तो यहां पे आप प्लस नाइन वन खोज लीजिए इंडिया के लिए, क्योंकि हम इंडियन हैं तो यहाँ पे प्लस नाइन वन लगाएंगे और उसके बाद उसका नंबर यहाँ पे आप ऐड कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप उसका नाम ऐड कर दीजिए।
और यहाँ पे आप फॉलो के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। जब इतना आप कर देंगे तो यहाँ पे आपको ये कह रहा है कि दो मिनट के अंदर में ही अब आप उसके बारे में सारी डिटेल निकाल सकते हैं। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं कि ये बंदा अभी ऑफलाइन है, यानी कि WhatsApp अभी तक इसने ओपन नहीं किया है। और यहाँ पे आप एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसके बारे में सब कुछ जानकारी निकाल सकते हैं। कितनी बार वो अपने WhatsApp को ओपन किया ये भी देख सकते हैं, कितने देर तक वो अपने WhatsApp पे रुका ये भी देख सकते हैं। तो दोस्तों मैंने इस फ़ोन का नंबर इस फ़ोन में डाल दिया हूँ और अब मैं यहाँ पे अपना WhatsApp ओपन करता हूँ। और देखिए जैसे ही मैंने यहाँ पे WhatsApp ओपन किया और अब यहाँ पे मुझे बता दिया कि मैं एक बार लॉगिन किया हूं और जीरो सेकंड तक WhatsApp चलाया हूं और अभी जो स्टेटस है वो ऑनलाइन का है। अगर आप बैक करेंगे तो यहाँ पे पहले जो ऑफलाइन दिखा रहा था वो अब आपका ऑनलाइन दिखाने लगा। तो इस तरीके से आप कुछ अपडेट, कुछ नया फीचर, कुछ सीक्रेट ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हैं अपने WhatsApp में। देखा, सिर्फ हमें नंबर का आवश्यकता है और उसके बाद आप बहुत कुछ यहाँ पे जान चुके हैं और इसके लिए आपको अपने WhatsApp को भी ओपन नहीं करना पड़ा। तो इस एप्लीकेशन का Download Link नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो वहाँ से जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। और दोस्तों जैसे ही जैसे ही आप अपना WhatsApp को क्लोज करेंगे, ये देखिए मैंने क्लोज कर दिया और अब यहाँ पे जो स्टेटस होगा वो आप सभी के लिए ऑफलाइन हो जाएगा। देख सकते हैं एक मिनट चौदह सेकेंड तक मैं यहाँ पे इस WhatsApp को ओपन किया था तो यहाँ पे बता दिया। अगर आप वापस से अपने WhatsApp को ओपन करेंगे तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा वो ऑनलाइन का आ जाएगा। देख सकते हैं ऑनलाइन का आ चुका है। तो इस तरीके से आप अपने WhatsApp का इस्तेमाल कर सकते हैं और सिर्फ नंबर से ही। दोस्तों अगला जो मैं आप सभी को सीक्रेट ट्रिक बताने वाला हूं ये अभी कुछ ही फ़ोन्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा डिटेल चाहिए तो आप WhatsApp के वेबसाइट पे जाकर आप चेक कर सकते हैं। और ये जो फीचर है वो अभी तक मुझे भी नहीं मिला है, तो इसके बारे में मैं आपको ज़्यादा जानकारी नहीं दे पाऊंगा, लेकिन मैं उस फीचर का नाम बता सकता हूं। जो अभी नया अपडेट आने वाला है उस फीचर का नाम है WhatsApp Disappearing Message. यानी कि अगर आप किसी को मैसेज भेजो, दोस्तों इस फीचर का हम लंबे समय से फेसबुक के अंदर इस्तेमाल करते आ रहे हैं। जब हम किसी को मैसेज भेजते हैं तो वहाँ पे हम टाइम सेट कर देते हैं और उसी टाइम पीरियड के दौरान वो जो मैसेज है वो डिसअपियर हो जाता है, यानी कि गायब हो जाता है और उस मैसेज का हम अब WhatsApp के अंदर इस्तेमाल कर पाएंगे। यहाँ पे हम WhatsApp बीटा इन्फो के अंदर आ चुके हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि WhatsApp के अंदर एक नया सीक्रेट अपडेट आने वाला है और वो अपडेट आप सभी को जब WhatsApp चैट के ऊपर क्लिक करेंगे, उस बंदे के नाम के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आ जाएंगे उसके चैट डिटेल्स के अंदर, तो आप सभी को एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा, Disappearing Message या Expiring Message, इस तरीके से नेम रहेगा और आप उसे ऑन और ऑफ कर सकते हैं। और कुछ इसी तरीके से आप सभी को इंटरफेस मिलने वाला है। और ये जो फीचर है अभी अंडर डेवलपमेंट है और कुछ-कुछ फ़ोन्स में आप सभी को ये देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आप सभी को ये चारों सीक्रेट ट्रिक कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी वो भी आप मुझे बता सकते हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा और इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा, तभी तो आप सभी को ऐसी ऑसम वीडियोज़ मिलती रहेगी।